और अब बात Bahraich की। Bahraich की मटेरा और Bahraich की सदर सीट को बचाने की, राजनीतिक विरासत को बचाने की जो कोशिशें हैं वो ज्यादा तेज हो गई हैं। दो बार से विधायक Yasar Shah ने इस बार मटेरा सीट से अपनी पत्नी Maria Shah को मैदान में उतारा है, तो वहीं दूसरी ओर खुद अपने पिता की जो सीट थी Bahraich सदर सीट, वहां से वो खुद मैदान में उतरे हुए हैं और दोनों ने ही BJP पर जमकर हमला बोला है। सुनिए किस तरीके से ये जो जुबानी जंग है वो आगे बढ़ चली है।
Bahraich में पांचवें चरण में चुनाव होना है। जिले में सात विधानसभा सीटें हैं, लेकिन दो विधानसभाएं ऐसी हैं जहां का चुनाव बड़ा दिलचस्प नजर आ रहा है। यहां की मटेरा विधानसभा और Bahraich सदर विधानसभा, इन दोनों विधानसभा की सीट पर अब सियासत में विरासत बचाने की एक दिलचस्प दास्तान सामने आई है, जहां दो बार से लगातार विधायक रहे Yasar Shah ने अपनी पत्नी Maria Shah को इस बार मटेरा विधानसभा से मैदान में उतारा है।
इस सरकार ने पाँच साल कुछ नहीं किया। बच्चों ना बच्चों की शिक्षा का बच्चों की शिक्षा को देखा, ना स्वास्थ्य का कुछ ख्याल रखा। सड़कें टूटी हैं तो टूटी पड़ी हैं, लाइट कहीं नहीं आ रही है। मैं उन उन मुद्दों पे चाहूँगी कि अगर मैं विधायक बनती हूँ तो काम करना चाहती हूँ।
खुद अपने पिता डॉक्टर वकार अहमद शाह की विरासत बचाने Bahraich सदर सीट से इस बार चुनाव लड़ रही हैं। Yasar Shah सपा सरकार में ऊर्जा मंत्री भी रह चुके हैं। इन दोनों सीटों पर अब विरासत बचाने की जंग लड़ी जा रही है। जहां Maria Shah दिल के दरवाजे खटखटाकर वोट मांग रही हैं, तो वहीं Yasar Shah अपने और पिता द्वारा कराए गए विकास के काम पर वोट मांग रहे हैं।
मटेरा में तीन सौ करोड़ रुपए काम हुए थे, उनको दिखाई नहीं देगा। भाजपा को जब तक कि हिंदू मुसलमान झगड़ा ना हो जाए तब तक कोई दिखता नहीं।
Yasar Shah अपने पिता द्वारा तेईस साल तक कराए गए विकास के नाम पर वोट मांग रहे हैं, तो खुद अपने कार्यकाल में कराए गए विकास काम को बताकर जनता का दिल जीतने में लगे हैं और इस सीट से जीत हासिल करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं। लेकिन जनता किसे विधानसभा भेजती है या नहीं, इस बात का पता दस मार्च को चलेगा। News eighteen के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।